तो आप बता रहा है कि नीम के तेल का इस पर ना है तो इस पर न हे किलिए हम ह Companies जो है सुस्तिक्ति मात्रा लगे गी इस पर दिने में जैसे कि अपनों कि भले टार है हम 15 के अंदर है इसके 60-70 ml नेम तेल के अन्दर मिलाएंगे जो जैंपू का एक पाउच 10 पूरा पाउच इसके अंदर मिला देते हैं यदा ये दार बिशत के अंदर डालने के बाद में इसको अच्छा मिला देते हैं यह जो नीम के तेल का छिड़का हो है यह हमें कितने एकड में कितने पंप इस्प्रे करना चाहिए नीम के तेल का छिड़का हो एक एकड के अंदर साथ से आठ पंप का छिड़का हो में करना बहुत जरूरी है कि जैसे के आपने टन्क डाइक सहेंपू का पाउच मिलाए तो यह क्यों इससे क्या होता है वारी साब नीम का तेल जो है वो बहुत चिकना होता है और जिसे अपने इनका चिड़काव करेंगे फोदों के उपर करेंगे तो वह तेल सीदा अगर अपन इसके अंदर मिला देते हैं तो इसके असर इसके उपर रहेगा यह मतलब पत्य के उपर से इसको नीचे गिरने नहीं देगा है कि इसी लिए शेंपू का पाउच इसके साथ में मिलाना पड़ता है कि अगर बड़ता है